So hey guys welcome to the channel तो आज फेस कैम वीडियो नहीं होगा क्योंकि फेस कैम के लिए यार बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ आती है मेरे घर के पास। एंड दिन में मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाता हूँ। रात को बारह बजे के बाद रिकॉर्ड करना पड़ता है, लेकिन नींद आ रही थी यार कल रात को, क्या करें। तो R T X thirty fifty and Ryzen fifty six hundred H C P U के साथ लगभग सारे ही ब्रांड्स ने अपने कुछ ना कुछ किसी ना किसी गेमिंग लैपटॉप को लॉन्च कर दिया है। लाइक एसर नाइट्रो हो गया या फिर ASUS TUF हो गया, ASUS Strix हो गया, डेल के भी LAPTOPS कुछ आ चुके हैं विद दिस सिमिलर स्पेसिफिकेशन. लेकिन अब इंतजार रह गया है तो वो है लेनोवो के लैपटॉप का। Lenovo Legion 5 के बारे में तो सॉरी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन IdeaPad Gaming 3 laptop with this same specification already available है परचेज करने के लिए। यस, आपने सही सुना है, ऑलरेडी परचेज करने के लिए अवेलेबल है। तो कुछ लोगों ने I think कि लिया है according to the store guy जिससे कि मैंने बात की है। तो यार इस इन्फॉर्मेशन का सारा क्रेडिट जाता है हमारे एक subscriber Chetan A K A lucky man. तो भाई यार थैंक यू सो मच ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए। सो इन भाई साहब ने एक लिंक भेजा था एक स्टोर का जहाँ पे ये मॉडल अवेलेबल है परचेस करने के लिए एंड स्टॉक में भी दिखा रहा है। तो ये जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उन्हें आप जाके डायरेक्टली कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। तो इस स्टोर का नाम है पेसवेल रिटेल यूनिट एंड इनके कुछ आउटलेट्स भी है। इनके साइट पर जाके आप सारी डिटेल्स देख सकते हैं। लाइक वेस्ट बंगाल सिलीगुड़ी में है, एक गैंगटॉक सिक्किम में भी इनका ब्रांच है। तो अगर आप उन सिटीज़ में उन एरियाज में रहते हो तो डायरेक्टली स्टोर में जाके इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो इनके वेबसाइट पे एज यू कैन सी यहाँ पे ये जो मॉडल है IdeaPad Gaming 3 eight two K two double zero X N I N and यही वाला मॉडल लेनोवो के जो P S R F listing site होती है जहाँ पे एक दो महीने पहले ही लिस्टिंग हो जाती है कि भाई इन कंट्रीज में ये मॉडल्स आने वाले हैं। तो लिस्ट में सबसे नीचे की तरफ as you can see India में ये वाला जो मॉडल है ऑलरेडी लिस्ट हो चुका था काफ़ी टाइम पहले, लगभग एक दो महीने पहले लिस्ट हो चुका था। एंड इन दोनों ही मॉडल्स के स्पेसिफिकेशन जो कि लेनोवो के लिस्टिंग साइट में आपको मिल जाता है, ऑल्सो पेसवेल रिटेल यूनिट के वेबसाइट पे भी आपको मिल जाते हैं, दोनों ही एग्जैक्टली सेम है। तो इस मॉडल में सीपीयू मिलता है 5600H, RTX 3050 GPU मिलता है। लेकिन जो यहाँ पे इसका TGP है उसके बारे में अभी थोड़ा सा डाउट है, क्योंकि जो लेनोवो की लिस्टिंग साइट है वहाँ पे TGP लिखा गया है कि भाई 75 वॉट TGP के साथ ये GPU आता है। लेकिन अकॉर्डिंग टू नोटबुक चेक जो ये पर्टिकुलर मॉडल है IdeaPad Gaming 3 का 5600H and RTX 3050, तो ये जो GPU है इसका TGP यहाँ पे लिखा गया है as you can see 85 watt. So I don't see any reason कि भाई इंडिया में ये TGP को कम करके लॉन्च करेंगे। 85 वॉट का TGP I think कि इंडिया में भी आपको मिलेगा। और भाई साहब यहाँ पे प्राइस आप देख सकते हैं, it is just seventy thousand nine hundred and ninety nine rupees. और बाकी स्पेसिफिकेशंस की इस मॉडल के बढ़िया है, 120 हर्ट्ज का पैनल मिल जाता है, एट जी बी की रैम है, फाइव ट्वेल्व जी बी की एस एस डी है। लेकिन एक दिक्कत है यार 2021 में इनफैक्ट जो बजट वाले 14 इंच वाले लैपटॉप होते हैं उनमें भी इतनी तो बैटरी आपको मिल ही जाती है। इस मॉडल में आपको सिर्फ 45 वाट आवर की बैटरी मिलती है, which is really very less. लेकिन यार मुझे पता है आपके दिमाग में डाउट होगा कि भाई इतने कम में तो कैसे मिल सकता है एंड कहीं और लिस्टेड है ही नहीं, ऐसा कैसे, सिर्फ इनके ही वेबसाइट पे है। तो ये सारे क्वेश्चंस मेरे दिमाग में भी थे डेफिनेटली, ऑफकोर्स किसी के भी दिमाग में आएंगे। तो इनके जो हेड है या फिर मैनेजर, मतलब इन स्टोर जो भी पर्सन है, तो उनके भी नंबर चेतन भाई ने मुझे दिए थे। सो सीधा सीधा मैंने यार कॉल किया सारी चीज़ें क्लियर करने के लिए।
लेकिन रिकॉर्डिंग मैं यहाँ पे डाल नहीं पाऊंगा। अगर आपको फिर भी रिकॉर्डिंग सुननी है तो यूट्यूब चैनल के बायो में आपको मेरे DISCORD चैनल का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आओ, ज्वाइन करो, मैं आपको ये जो रिकॉर्डिंग है शेयर कर दूंगा। तो सबसे पहले तो मैंने पूछा कि भाई ये लैपटॉप अवेलेबल आपके पास कहाँ से आया, और मतलब लेनोवो के साइट पे भी नहीं है, अमेज़न, फ्लिपकार्ट कहीं पे भी लिस्टिंग नहीं है, कहीं कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन आपके पास कैसे आया? सो वहाँ पे एक टर्म बोला गया था, I don't exactly remember. तो सीधा सीधा सिंपल भाषा में बोलूँ तो जो नए मॉडल्स आते हैं लेनोवो के पास, जो भी अगर आपको लैपटॉप चाहिए तो भी डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कंपनी। तो अगर कंपनी के पास लिस्ट में वो मॉडल आ जाता है तो वो जो मॉडल है एग्जैक्टली उनके साइट पे भी लिस्ट कर दिया जाता है। तो जो प्राइस कंपनी उन्हें बताती है उसके ऊपर अपना वो जितना भी मार्जिन होता है उसे रख के अपने साइट पे वो प्राइस लगा देते हैं। एंड एक और चीज़ कही कि भाई अगर ये मॉडल अवेलेबल है, साइट पे लिस्ट किया गया है, तो डेफिनेटली ये मॉडल अवेलेबल है, आ चुका है ऑलरेडी। एंड ये जो मॉडल्स आते हैं इनके पास स्टॉक में वो बेसिकली ऑर्डर बेस्ड होते हैं। अगर किसी ने ऑर्डर प्लेस किया है या फिर किसी बंदे को लेना है तो वो डायरेक्टली कंपनी से कॉन्टैक्ट करते हैं, शाम तक उन्हें प्राइस बता देते हैं। तो ये प्राइसिंग ऑलमोस्ट एक्यूरेट ही होती है, लेकिन एक दो हज़ार ऊपर नीचे हो सकता है डिपेंडिंग ऑन की कंपनी अपनी जो प्राइसिंग लिस्ट है उसे किस तरीके से रिफ्रेश करते हैं। तो अगर कंपनी की तरफ से ही प्राइस बढ़ जाती है तो डेफिनेटली इन्हें भी थोड़ी सी प्राइस बढ़ानी होगी। लेकिन स्टिल अगर आपको इनके स्टोर से लैपटॉप लेना है तो I highly recommend कि उन सिटीज़ में अगर आप रहते हो तो भाई यार एक बार उनके स्टोर में जाके विजिट ज़रूर कर लेना। एंड जो भी ये वीडियो देख रहा है, अगर आपको इस स्टोर के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन पता है, क्या आपने कभी विजिट किया है, तो please do let me know in the comment section. It will be really helpful, बाकी लोगों के लिए काफ़ी हेल्प हो जाएगी। सो दैट्स ऑल गाइज, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। And if you guys like the video please do subscribe the channel and support me. मिलते हैं ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो में next time. Till then bye bye.